नमस्कार दोस्तों, बॉलीवुड में जो भी फिल्में बनती हैं वो समय के हिसाब से बनती है। देश में अगर लेफ्ट विंग की सरकार है या समझ लो राइट विंग की सरकार है तो फिल्म बनाते समय ये भी ध्यान में रखा जाता है। और इसका कारण ये होता है कि देश में जैसी सरकार होगी, जिस तरह उस सरकार के समर्थक होंगे, तो उन्हीं समर्थकों और दर्शकों की खुशी का सबसे ज़्यादा ख्याल रखा जाता है। देश में कांग्रेस की सरकार हो तो फिल्मों में सेक्युलरिज्म देखने को सबसे ज़्यादा मिलता है। वहीं अगर आज की डेट में बीजेपी की सरकार है तो हिंदूवादी फिल्में जो हिंदू धर्म से प्रेरित हों, इस तरह की फिल्में ज़्यादा बनने लगी हैं। इसका कारण यह है कि फिल्म मेकर्स केंद्र सरकार या राज्य सरकारों से कई तरह की सुविधाएं लेते हैं और उसी के हिसाब से फिल्में बनाते हैं। साथ ही बड़ी पार्टी की विचारधारा के लोगों को मुख्य रूप से टारगेट किया जाता है। पिछले कुछ समय से ढेरों ऐसी फिल्में बनी हैं, ढेरों ऐसी वेब सीरीज बनी है जिनमें हिंदू धर्म को टारगेट करके उसका मजाक बनाया गया था। लेकिन उन फिल्मों और वेब सीरीज पर धड़ाधड़ एफआईआर हुई, विवाद हुए, तो फिल्म मेकर्स और एक्टर्स की गिरफ्तारी तक की जो है नौबत आ गई थी। तांडव और पाताल लोक, ये दो तीन ऐसी सीरीज आई थी जिन पे विवाद हुआ और वो पूरी दुनिया को पता चल गया था। लेकिन अब जो है फिल्म मेकर्स और एक्टर्स इस बात को समझने लगे हैं कि मेजॉरिटी वाले लोगों को नाराज़ नहीं किया जा सकता। इसलिए बॉलीवुड में हिंदुत्ववादी और उनके धर्म ग्रंथों पर फिल्मों की बाढ़ सी आ गई है। कुछ समय पहले आमिर खान महाभारत मूवी बना रहा था, शायद वो फिल्म जो है अब ठंडे बस्ते में जा चुकी है। उसका कारण कोई भी हो, लेकिन महाभारत मूवी का अनाउंसमेंट हुआ था। एक करण नाम से मूवी आ रही है जो कि करण की लाइफ को दिखाएगी, जिसमें शाहिद कपूर करण का रोल प्ले करेगा। राम सेतु नाम से फिल्म आ रही है, वो आप सभी को पता है, अक्षय कुमार उसमें लीड रोल में है। इसी तरह प्रभास की आदि पुरुष आ रही है। प्रभास को छोड़कर आदि पुरुष में ज़्यादातर कलाकार बॉलीवुड के हैं, तो इस फिल्म को बॉलीवुड की फिल्म ही कहें तो गलत नहीं होगा। इसी तरह एक रामायण थ्री डी नाम से एक मूवी आ रही है जिसके अंदर राम के रोल में साउथ एक्टर महेश बाबू है और बाकी सारे कलाकार बॉलीवुड के हैं। अब एक नई फिल्म अनाउंस हुई है जिसका नाम है सीता। यह भी एक बॉलीवुड की मूवी है और बड़े बजट पर यह बनने वाली है। सीता के रोल के लिए करीना कपूर और आलिया भट्ट दोनों से कांटेक्ट किया गया है। वो डिपेंड करेगा कि कॉम्प्रोमाइज़ सबसे ज़्यादा कौन करती है, तो रोल जो है उसी को दे दिया जाएगा। वैसे काफ़ी हद तक जो है चांसेज है कि करीना कपूर सीता के रोल में नजर आई और रावण के रोल में इसमें नजर आने वाला है रणवीर सिंह। फिल्म मेकर्स सरकारों को खुश करने के लिए उनकी पसंद के हिसाब से फिल्में बनाती हैं, लेकिन यहाँ एक सवाल सबसे अहम है कि बॉलीवुड की फिल्मों में अंडरवर्ल्ड का पैसा लगता है और वो पैसा अब भी लगेगा, तो क्या वो सीता माँ के किरदार को यथावत वैसे ही दिखाएंगे जैसा रामायण में वर्णित है?
मुझे याद है अभी दो तीन साल पहले गंजेड़ी एकता कपूर ने टीवी पर महाभारत बनाई थी। हर एक कैरेक्टर की कैसे मट्टी पलीत की थी वो आप सभी ने ज़रूर देखा होगा। उस महाभारत को देखकर साफ पता चल रहा था कि एकता कपूर सिर्फ हमारे धार्मिक ग्रंथ का मजाक बनवाना चाहती है। उसके लिए उसे काफ़ी ज़्यादा ट्रोल किया गया था, काफ़ी ज़्यादा उसका मजाक बनाया गया था। उसी तरह का डर अभी भी है कि इतनी सारी फिल्में जो महाभारत और रामायण पर आधारित हैं वो बन रही हैं, वो बनने वाली हैं, क्या ये सारी फिल्में अपने ओरिजिनल कैरेक्टर को जस्टिफाई कर पाएंगी? जिन फिल्मों में अंडरवर्ल्ड और अनिल मुसर्रत जैसे लोगों का पैसा लगा हो वो फिल्में निष्पक्ष कैसे बन सकती हैं? आने वाले समय में आप सभी तैयार रहें, क्योंकि एक एक करके हर एक फिल्म का वही हश्र करना है जो राधे का किया है। जब तक बॉलीवुड घुटने पर ना जाए तब तक बहिष्कार जारी रहना चाहिए। अपनी राय जरूर देना। जय हिंद।